सब्सक्राइब करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएँ लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel learn about medicine में, जहां आप पाते हैं दवाइयों के बारे में संपूर्ण जानकारी। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम एक antibiotic injection के बारे में जानेंगे, जिसके बारे में हमारी एक सब्सक्राइबर दोस्त ने डिमांड की है। इंजेक्शन का नाम है lincomycin. Lincomycin injection lincosamide class की एक दवा है जो Clindamycin से रिलेटेड कंपोनेंट है, उसी के सिमिलर दवा है और Clindamycin को आप सभी भली भांति जानते हैं। Clindamycin cream के बारे में मैंने अलग से वीडियो बनाया है, यदि आप कोई जानना चाहते हैं, देखना चाहते हैं वीडियो, ऊपर आई बटन में क्लिक करके देख सकते हैं। साथ ही डिस्क्रिप्शन में मैंने इसका लिंक दिया है, वहाँ भी क्लिक करके आप Clindamycin cream के बारे में जान सकते हैं। lincosamide injection बहुत ही असरकारक antibiotic injection है, फिर भी इसका प्रयोग हाल ही के दिनों में बहुत ही कम लिया जा रहा है। इसका क्या कारण है? Lincomycin injection को कब और किन बीमारियों को ठीक करने के लिए प्रयोग लिया जाता है, इनके साथ कई अन्य जानकारी lincomycin injection के बारे में, जैसे कि क्या क्या strength में अवेलेबल है, क्या नाम से मेडिकल स्टोर पे मिल जाता है, क्या इसके यूज़ होते हैं, किन किन व्यक्तियों को इंजेक्शन नहीं लगाया जा सकता है, साइड इफेक्ट क्या होते हैं, और वीडियो के लास्ट में हम जानेंगे इस इंजेक्शन की डोज क्या रहती है, किस रूट से इस इंजेक्शन को लगाया जाता है। ये सभी बातें जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक देखें, जिससे संपूर्ण जानकारी lincomycin injection के बारे में आपको मिल सके। साथ ही वीडियो को भी इसे लाइक करें और चैनल पर यदि पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। मैं हूं आपका दोस्त मोहित और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel learn about medicine. चलिए आज फिर कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। Lincomycin injection की अगर strength की बात की जाए तो यह 300 मिलीग्राम प्रति 1 ml की strength में अवेलेबल है। साथ ही जो इसकी एम्पुल पैकिंग आती है, 2 ml की एम्पुल पैकिंग आती है, और जब भी आप इसको खरीदेंगे तो 2 ml की जो एम्पुल पैकिंग है उसके ऊपर 600 मिलीग्राम पर 2 ml strength लिखी हुई आपको मिलेगी। Lincomycin injection दवा का जेनरिक नाम है, इसे आप दवा का कॉम्पोजिशन, दवा का केमिकल नेम भी कह सकते हैं। जब भी आप इसको मेडिकल स्टोर पर खरीदते हैं तो ये अपने brand name से मिलता है। brand name वह नाम होते हैं जो दवा कंपनियों द्वारा दवा को दिए जाते हैं। कुछ popular brand name lincomycin injection के जैसे कि Lincocin injection जो फाइजर कंपनी द्वारा बनाया जाता है, Linco best injection, Linex injection, Lysine injection और ओलिंक इंजेक्शन, ये कुछ इसकी पॉपुलर ब्रांड मैंने बताई है जो आपको ओवरऑल सभी पे मिल जाती है। फिर भी हो सकता है आपके एरिया में कई अन्य नाम से मिले, क्योंकि जो brand name रहती है एरिया और डॉक्टर के अकॉर्डिंग अलग अलग रहती है, परंतु जो सभी ब्रांड से एक ही जगह दूसरी सब्स्टिट्यूट की जा सकती है, एक ही जगह दूसरी ली जा सकती है, क्योंकि जो lincomycin है इन सभी में एज ए कंपोनेंट रहता है। Lincomycin injection के अगर यूज़ की बात की जाए, किन किन बीमारियों में इसका प्रयोग लिया जाता है, तो जैसा कि एक antibiotic injection है, एंटीबैक्टीरियल इंजेक्शन है, तो सभी प्रकार के बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए इसका प्रयोग लिया जाता है।
यदि किसी व्यक्ति को बोन और जॉइंट में, हड्डी तथा हड्डियों के जोड़ में बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया हो, जिस कारण से व्यक्ति की हड्डियों में स्वेलिंग आ गई हो, सूजन आ गई हो और दर्द भी रहता हो, तो यह इंजेक्शन उसे लगाया जा सकता है। साथ ही कोई पेशेंट है जिसको न्यूमोनिया की शिकायत हो गई हो, मतलब ये एक प्रकार का लंग्स इन्फेक्शन है जिसमें ज़्यादा खांसी आने लग जाती है, लंग्स में उसको दर्द रहता है, साथ ही श्वास लेने में उसको समस्या रहती है। गले का अगर इन्फेक्शन हो गया, जैसे टॉन्सिलाइटिस कहते हैं, गले में स्वेलिंग आ जाना, गले में खारापन लगना, साथ ही थूक निकलने में समस्या होना, कई बार इस टॉन्सिलाइटिस की वजह से व्यक्ति को बुखार भी आ जाता है। अगर महिलाओं की बीमारी की बात की जाए तो पल्विक इन्फ्लामेटरी डिजीज़ नाम की बीमारी है, जिसमें महिलाओं के पल्विक एरिया में किसी प्रकार का बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाता है, जिससे कि महिलाओं को पेट में दर्द होना, पीठ में दर्द होना, वेजाइनल डिस्चार्ज होना, यूरिन में जलन और दर्द होना, ये कुछ समस्याएं होती है। इस समय भी lincomycin injection डॉक्टर द्वारा दिया जाता है। साथ ही ओटाइटिस मीडिया इन्फेक्शन यदि किसी व्यक्ति हो गया हो, मतलब मिडल एयर आंतरिक कान में किसी को इन्फेक्शन हो गया, जैसे कि स्वेलिंग आना कान में और दर्द होना सामान्य बात है, कई बार पस भी आने लग जाती है, तब भी यह इंजेक्शन दिया जाता है। और कोई व्यक्ति है जिसको ऑपरेशन हुआ है और ऑपरेशन के बाद वो इन्फेक्शन है, उसको बचाने के लिए इंजेक्शन दिया जाता है। यदि किसी व्यक्ति को एक्ने मतलब कील मुहासे बॉडी के किसी भी पार्ट में, स्पेशली चेहरे पे या पीठ पे हो गए, तब भी ये इंजेक्शन दिया जाता है। बॉयल की समस्या यदि किसी को हो ही हो, मतलब बहुत बड़ा फोड़ा हो गया हो, तो उस समय भी ये इंजेक्शन लगाया जाता है। कई बार ये व्यक्ति को कोई इंजरी होने के बाद में रेगुलर ट्रीटमेंट लेने के बाद भी उसमें पस हो जाती है, स्टिचेस लगाने के बाद में भी रेगुलर ट्रीटमेंट लेने के बाद उसमें पस हो जाती है, तो उन पस को ठीक करने के लिए, उन बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए भी यह lincomycin injection प्रयोग लिया जाता है। और दोस्तों हो सकता है जो मैंने यूजेस बताए हैं, इनके अलावा भी डॉक्टर अपने एक्सपीरियंस के अनुसार किसी अन्य बीमारी में इसका प्रयोग ले तो वो न्यू, न्यू रिसर्च स्टडी और एक्सपीरियंस के अनुसार ले सकते हैं। दोस्तों lincomycin injection उन सभी व्यक्तियों को भी लगाया जा सकता है जिनको बैक्टीरियल इन्फेक्शन हुआ है, लेकिन पेनिसिलिन मेडिसिन उन्हें नहीं दी जा सकती, जैसे कि एमोक्सिसिलिन, एम्पीसिलिन, क्लोक्सासिलिन, ये जब नहीं दी जाती, इससे पेशेंट रेसिस्टेंट हो जाता है, तो उस स्थिति में भी lincomycin injection पेशेंट को काफ़ी फ़ायदा करता है। दोस्तों यदि बात की जाए lincomycin injection किन किन व्यक्तियों को नहीं दे सकते, किन किन बीमारी में नहीं दे सकते, तो वह व्यक्ति जिसको आंतों में किसी प्रकार की बीमारी हो, इंटेस्टाइनल डिजीज़ हो, तो उन्हें इंजेक्शन नहीं दिया जाता। साथ ही कोई पेशेंट है जिसको किडनी या लीवर संबंधी समस्या हो, श्वास लेने में व्यक्ति को समस्या हो, कोई महिला है जो प्रेग्नेंट हो या ब्रेस्ट फीडिंग मदर हो, अस्थमा की शिकायत किसी मरीज को हो, या वह व्यक्ति जिसको एलर्जिक डिजीज़ हो, इन सभी पेशेंट को यह दवा नहीं दी जाती। और साथ ही यदि आप इन सभी कंडीशन से पीड़ित हैं या फेस कर रहे हैं तो अपने डॉक्टर को ज़ोर से बताएं, जिससे कि आपको lincomycin injection नहीं लिखे कोई अन्य इंजेक्शन लिखा जा सके जिसको किसी समस्या का आपको सामना नहीं करना पड़े।
दोस्तों, lincomycin injection बहुत ही अच्छा असरदारक antibiotic injection है, बहुत बढ़िया एंटीबैक्टीरियल इंजेक्शन है, फिर भी हाल ही के दिनों में इसका बहुत ही कम प्रयोग लिया जा रहा है। इसका क्या कारण है? यदि इसके कारण की बात करें तो lincomycin injection के जो साइड इफेक्ट है वो बहुत ही घातक है। जैसे कि यदि किसी व्यक्ति को दस्त लगना शुरू हो जाता है, डायरिया हो जाता है, तो बहुत लंबे समय तक बहुत ही ज़्यादा उसको दस्त लगेगी। साथ ही उसको इंटेस्टाइन में स्वेलिंग या किसी अन्य प्रकार की बीमारी हो सकती है और यह दोनों ही कंडीशन कई बार व्यक्ति की मृत्यु का कारण भी बन जाती है। इसी डर के कारण, इन्हीं घातक इन्फेक्शन साइड इफेक्ट के कारण इस इंजेक्शन का प्रयोग बहुत ही कम लिया जाता है। दोस्तों, इन इन्फेक्शन के, इन साइड इफेक्ट के अलावा यदि किसी दूसरे साइड इफेक्ट की बात करें जो कॉमन साइड इफेक्ट है, उसमें व्यक्ति को जहाँ पे इंजेक्शन लगता है at the site of injection allergic reaction हो सकती है, वैसे खुजली चलना, वहाँ पे स्वेलिंग आना, रेडनेस हो जाना। इसके अलावा व्यक्ति को पेट में दर्द हो सकता है, स्टूल का कलर ब्लैक हो सकता है, डार्क यूरिन व्यक्ति को हो सकती है, उसे श्वास लेने में समस्या हो सकती है। ये कुछ समय से उसको देखी गई है। यदि ऐसा हो या इसके अलावा कोई दूसरे अनवांटेड इफेक्ट आपको मिले तो तुरंत इस इंजेक्शन को लगाना बंद करें और अपने डॉक्टर से मिले, जिससे कि फर्दर ट्रीटमेंट आपको दिया जा सके। दोस्तों, अब वीडियो क्लास में हम जान लेते हैं lincomycin injection की क्या डोज रहती है, किस रूट से इसको लगाया जाता है। Lincomycin injection IM intramuscular तथा आईवी इंट्रावीनस दोनों ही रूट से लगाया जाता है और जो इसकी मात्रा रहती है वो पेशेंट की एज, वेट तथा डिजीज़ का जो टाइप है उसके अकॉर्डिंग डिसाइड की जाती है। साथ ही रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन भी इसकी जो मात्रा है वो डिसाइड की जाती है। यदि बात करें नॉर्मल एडल्ट के लिए जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन में डोज दी जाती है, जब आईएम इंट्रामस्कुलर दिया जाएगा तो उस समय 600 मिलीग्राम lincomycin मतलब 2 एमएल का एक एम्पुल 24 घंटे में एक बार दिया जाएगा। और अगर बहुत ही ज़्यादा सीवियर इन्फेक्शन है, बहुत ज़्यादा सीरियस इन्फेक्शन है, तो उस समय 600 मिलीग्राम का जो lincomycin injection है, 2 ml का एक एम्पुल है, वो दिन में दो बार दिया जा सकता है। साथ ही अगर बात की जाए आईवी इंट्रावीनस रूट की, तो उस समय जब सीवियर इन्फेक्शन होते हैं तो 600 मिलीग्राम से लगाकर 1000 मिलीग्राम तक दिन में एक बार इंजेक्शन दिया जाता है और बहुत ज़्यादा आवश्यक हो तो दिन में दो बार भी दिया जा सकता है। और बहुत ही ज़्यादा इन्फेक्शन हो गया और लाइफ थ्रेटनिंग इन्फेक्शन हो गया जिससे कि व्यक्ति की मौत तक भी हो सकती है, तो उस इन्फेक्शन में इसकी जो डोज रहती है बहुत ही हाई दी जा सकती है, वो रहती है आठ ग्राम, मतलब आठ हज़ार मिलीग्राम। वो सिर्फ और सिर्फ बहुत ज़्यादा लाइफ थ्रेटनिंग जब स्थिति हो जाती है उस समय दी जाती है और ये जो डोज है मैक्सिमम डोज है, इससे ज़्यादा कभी भी नहीं दी जाती। और इसकी अगर किलोग्राम के अकॉर्डिंग डोज की बात की जाए तो 10 मिलीग्राम पर 1 केजी पर डोज के अकॉर्डिंग दी जाती है। मतलब यदि कोई व्यक्ति 60 किलोग्राम का है तो 600 मिलीग्राम एक डोज में दी जा सकती है और जो मैंने रूट ऑफ एडमिशन में डोज बताई थी इस तरह डिवाइड करके दी जाती है। दोस्तों, जो मैंने डोज बताई है, ऐसा नहीं कि मेरा वीडियो देख के आप घर पे ही ट्रीटमेंट करने लग जाएं।
यह इंजेक्शन सिर्फ और सिर्फ हॉस्पिटल यूज़ के लिए है। डॉक्टर की एडवाइस भी इसको लेना चाहिए और ट्रेंड स्टाफ द्वारा इसको लगाना चाहिए, क्योंकि कुछ घातक समस्या कर सकता है, जैसा कि हमने अभी इसके साइड इफेक्ट में जाना था। तो ये सभी बातें आप ज़रूर से सावधानी के रूप में ध्यान रखें। और इसी के साथ मैंने कंप्लीट इन्फॉर्मेशन lincomycin injection के बारे में आपको बता दी है। उम्मीद करता हूँ ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी आपको मिली होगी और वीडियो आपको ज़रूर से पसंद आया होगा। यदि वीडियो आपको पसंद आया तो ज़रूर इसको लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें जो किसी और के भी काम आ सके। और अभी तक आपने अपने YouTube channel learn about medicine को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो नीचे दिए गए रेड बटन को दबाकर जरूर से सब्सक्राइब कर दो, पास में बेल आइकन इसे जरूर दबाएं जो आने वाले वीडियो के सभी नोटिफिकेशन आपको मिल सके और मेरे सभी वीडियो आप देख सकें। आप थे अपने दोस्त मोहित आदि के साथ, देख रहे थे अपना YouTube channel learn about medicine. Thank you friends, take care and be careful medicine users.